अबे साले तभी से मेरा मत माफ करना गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
Welcome back guys. तो कैसे हो यार सब लोग, आ चुके हैं हम न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस सबसे पहले आपने स्क्रीनशॉट देख लिया होगा जिसमें लिखा हुआ है कि आईजी बाहर से फिलर्स मंगवाता है। यार भाई किस दुनिया में जी रहे हो, चमन चूती हो क्या? तीन साल पुराना गिल्ड है एंड <laughs> यार पता नहीं लोग मतलब कुछ भी बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं। अगर मैं बात करूं फिलर्स की हमारी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक प्लेयर भी अगर तुमने दिखा दिया ना कि ये बाहर का लीडर, एक एक नेम सर्च करके देख लो, आईजी के गिल्ड में ही मिलेगा किसी भी टाइम पे। पता नहीं भाई क्या इनके दिमाग में भूसा भरा हुआ है, जो कमेंट करने आ जाते हैं, उठकर फ़ोन होता है सस्ता अच्छा कमेंट करने आ जाते हैं नेगेटिविटी फैलाने। तो खैर छोड़ो, बाहर में जाने दो इनको, हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये है कल की वाव की वीडियो। हालांकि मैंने फर्स्ट रैली मैंने स्टार्ट की थी, हालांकि मैंने रिकॉर्ड नहीं कर पाया तो इसलिए रिपोर्ट्स दिखा रहा हूँ। इसमें मेरी रैली फिल नहीं हुई थी स्टार्टिंग में क्योंकि फिलर्स ऑनलाइन आने में टाइम लगा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसने मुझे काउंटर किया रेंज वेज में, एंड मैंने जब मैं गया था के एफ एल में अच्छे खासे टी फाइव आप देख सकते हो। हालांकि रैली पूरी फिल नहीं थी तो फिर भी मैंने इसको बीट किया। अकाउंट मेरे से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था तो काउंटर करने पे भी मैं विन हुआ। अगर रैली फिल होती तो तो बहुत मज़ा आता। एंड फर्स्ट की तीन चार रैली यार मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया क्योंकि उस टाइम पे मैं फीलिंग के ध्यान पर ए यार पहले ये देखो सेकंड रैली यहाँ पे देखो गाइस टू पॉइंट सेवन है मेरी। यहाँ पे मेरा सारा ध्यान फीलिंग पे था, दूसरों की रैली फिल करने पे, एंड मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि मेरे फोर्ट पे टू पॉइंट सेवन मिलियन है। एंड यहाँ पे इसने मारा है ब्लैक विंग एंड बड़ी मुश्किल से जीता है। अगर मेरी रैली फुल होती टू पॉइंट सेवन, अगर फोर मिलियन होती तो यार इसका मतलब बाप भी मुझको हराना पाता। इसने ब्लैक विंग मारा थ्री पॉइंट फाइव थे इसके एंड मेरे थे टू पॉइंट सेवन, फिर भी बहुत क्लोज गया है। एंड थर्ड रैली थी हमारी मोवो रैली लीड ने की थी। एंड यहाँ पे हमने बोला कि हमारे ऊपर ब्लैक विंग पड़ रहे हैं तो आप अब रेडी हो जाओ, हमारे पास अब ब्लैक विंग के भंडार है, मेरे पास खुद के पास एक सौ बीस और है। तो मुझे यार एक मौका नहीं मिला क्योंकि मेरे लाइक वंडर पे कोई लीड नहीं बैठा था। जो एनिमी के गिल्ड है उन्होंने बाहर से फीलर्स भी मंगाए हुए थे एंड लीड्स भी मंगाए हुए थे, EMPEROR बुलाए हुए थे भाई, EMPEROR। यहाँ पे देखो गाइस टी फाइव फीलिंग देखो हमारे गिल्ड की, ये तीसरी रैली है। जो भ्रम में जी रहे हैं कि बाहर से फिलर्स मंगवाते हैं, भाई डूब मरो, इतने चूतियापा मत करो, इतने चूतिया भी मत मरो, खुद दिख रहा है, फोर्ट पे जाके देखो अगर वो देख रहे हो तो।
दूध का दूध पानी का पानी हो वैसे भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर बोलता है कि बाहर से फिलर्स मंगवाए हैं, क्योंकि हमारे गिल्ड में खुद से इतने फिलर भरे हुए हैं, तीन साल से हम फिल करते आ रहे हैं टी फाइव की फुल रैलीज, तो हमें इन चूतियों से मतलब फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे देखो गाइस, इन्होंने EMPEROR बुलाया हुआ था, EMPEROR वन पीस जिस पे टू एक्स्ट्रा लगे हुए हैं। यहाँ पे हम मारते हैं, ये रैली थी रेंज एंड कैप की, तो ये रैली डिफीट हो जाती है क्योंकि सामने वाला अकाउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग था। एंड यहाँ पे अगर ये जीरो फाइव फाइव मारता हमारा प्लेयर तो हंड्रेड परसेंट लिख के देता हूँ ये रैली थी विन थी, हंड्रेड परसेंट विन थी। तो यहाँ पे अब रैली है बेस पे दो रैली सेट है एंड हमारे प्लेस कर रहे हैं अलग से दो रैली बेस पे। यार देखो गाइस, थी रैली एक ही सेट, बाकी रैली थी फेक रैली सेट थी। तो यहाँ पे I N D scorpion rally launch कर रहा है लुनार के ऊपर, जहाँ पे मैं अभी हारा था टू पॉइंट सेवन मिलियन के साथ, फोर्ट फुल नहीं था। तो इसके बाद ये प्लेयर आ जाता है रैली स्टार्ट करने एंड मैंने इसको बोला कि भाई ब्लैक विंग ज़रूर मारना क्योंकि हमारे प्लेयर्स के ऊपर ब्लैक विंग पड़ा है। तो देखो शुरुआत इन्होंने की थी ब्लैक विंग मारने से एंड एंड हम करेंगे इनको ब्लैक विंग मारने में। फोर्ट देखो यार क्या मतलब <laughs> सिर्फ फाइव या सिक्स हंड्रेड के टी फाइव है लुनार पे एंड ये डिफेंड कर रहा है, मतलब रैली इनको पता है कि कितने टी फाइव आ रहे हैं, बट फिर भी मेरी समझ से तो बाहर है, बट देखते हैं क्या होता है। सीजल हो रहे हैं नाइन्टी थ्री पॉइंट। यहाँ पे मैं कारपेट करता हूँ रैली को एंड यहाँ पे देखना एक और ब्लैक विंग गाइस। शुरुआत इन्होंने इन्होंने नहीं करनी चाहिए थी ब्लैक विंग के साथ, इसके बाद इनको ब्लैक विंग पे ब्लैक विंग पड़े। यहाँ देखो हालाँकि इसके पास इन्फिनिटी थे वन पॉइंट सेवन के करीब, अगर सिक्स फाइव नाइन कॉम होता तो भाई इसकी धोती खुल जाती, मार मार के ये मतलब ये पागल आ जाता, इतना लॉस होता इसको। इसके मतलब गेयर भी अच्छी है, फुल मिथिक चैम्प है प्लेयर ये I N D scorpion. And यहाँ पे तो भाई <laughs> एंड दूसरी तरफ पे EMPEROR रैली कर रहा है, नहीं ये EMPEROR नहीं है, नॉर्मल लीड था। इसकी रैली भी मतलब हालाँकि इसको मैं ज्वाइन करना भूल गया था, बट हालाँकि इनका EMPEROR अभी आएगा। जो हमारे गिल्ड से जो होल्ड कर रहा था ये था Shan, very very experience player, almost max count, मतलब काफ़ी अच्छे से खेल रहा था। EMPEROR के साथ खेलना गाइस आप लोगों को पता है कि मतलब ये मान के चलो कि आप हमेशा वीक पॉइंट पे रहोगे अगर आप EMPEROR के अगेंस्ट खेल रहे हो, बट फिर भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, स्किल है, तो आप EMPEROR को भी निकाल सकते हो। सभी मैटर करता है कि आप कौन सा कॉम्प यूज़ कर रहे हो, कौन कौन सा फेलिंग्स यूज़ कर रहे हो, सब चीज़ वहाँ पे मैटर करती है। यहाँ पे हमारा जो प्लेयर था शायन, वो हर एक हिट के बाद बोल रहा था कि मुझे अपना कॉम्प चेंज करना है। तो मैं क्या कर रहा था, रिलीफ आर्मी सेंड कर रहा था फोर्ट पे, ताकि जो वो क्या कर सके, अपना कॉम्प दोबारा चेंज कर सके, मतलब हीरोज़ वो चेंज कर सके। तो यहाँ पे मैं अपनी रिलीफ आर्मी सेंड करता हूँ तुरंत, ताकि जो बेस पे कोई हिट ना कर दे। उसके बाद वो अपनी डिज़ायर की जो ट्रूप्स और जो फैमिली एंड हीरोज़ होते हैं वो सेंड करता था। यहाँ ये चल रहा, मतलब ये प्रोसीजर चलता रहा काफ़ी टाइम तक, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आप एक ही हीरोज़, मतलब एक ही टाइप के हीरोज़ एंड फैमिलियर के साथ आप होल्ड कर रहे हो तो सभी रैली उसमें डिफेंड कर सकते हो। नहीं, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जो सामने वाला अटैक कर रहा है, पहले इस रैली को देखते हैं। यहाँ पे है माओ एंड इसने गाइस इसके ब्लेस देखो, मतलब 65 ब्लेस एंड इसने हरा दिया EMPEROR को। <laughs> मतलब डबल स्ट्रॉन्ग अकाउंट है भाई, खुद दे। <laughs> ओ भाई, ऐसा नहीं है कि टी फाइव का डिफरेंस है कि यार डबल अकाउंट का डिफरेंस है। 65 ब्लेस वाले ने EMPEROR काउंट जो कि ऑलमोस्ट मैक्स है ब्रो। क्या कर रहे हो यार EMPEROR भाई, क्या मतलब मेरे पास अगर इस काउंट की एक्सेस होती ना EMPEROR की, भाई मैं सच में सबको मतलब चैलेंज कर देता भाई, जो भी आ जाओ, मेरे पास EMPEROR है, जो मर्जी आ जाओ। बट यार <laughs> ओ भाई, तो यहाँ पे फिर मैं रिलीफ आर्मी सेंड कर रहा हूँ क्योंकि बार बार ये चीज़ कर रहे थे। हम किस बात पे थे कि अगर आप एक ही टाइप हीरोज़ एंड फैमिलियर से होल्ड कर रहे हो तो आप हमेशा डिफेंड नहीं कर पाओगे उसको हमसे, क्योंकि जो सामने वाला अटैक कर रहा है उसको पता है कि आपके फोर्ट में क्या ट्रूप्स है, क्या फैमिलियर है। तो हर एक चीज़ का एक काउंटर होता है, वो तो काउंटर यूज़ करेगा उस आपको मारने के लिए। तो इसलिए बार बार हीरोज़ एंड फैमिलीज चेंज करने पड़ते हैं। अगर आप कुछ हाई लेवल की वॉर कर रहे हो, जैसे यहाँ पे EMPEROR के अगेंस्ट लड़ रहे हो, तो आपको जैसे चेस में होता है ना कि आपको हर चाल चलनी पड़ती है कि सामने वाला मतलब समझ ना पाए, वैसे ही ऐसे वंडर्स पे होता है कि आपको अपने हीरोज़ चेंज करने पड़ेंगे, आपको अपने फैमिलीज चेंज करने पड़ेंगे, लाइन अप भी चेंज करना पड़ेगा। तो इस टाइप से वॉर की जाती है। बट अगर EMPEROR ना होता तो यहाँ पे तो सेम हीरोज़ के साथ हम फाइट कर सकते थे। बट गाइस EMPEROR बुलाया हुआ था सामने वाले एनिमी गिल्ड ने, एंड इन्होंने चैलेंज किया था हमें कि हरा के दिखाएंगे। <laughs> ओ भाई ब्लैक विंग इन्होंने स्टार्ट किया, ब्लैक विंग के ब्लैक विंग पड़े, उसके बाद भाई इन्होंने फिल करना बंद कर दिया, गिव अप करके चले गए। रेड करने आए थे एंड गिव अप करके चले गए। <laughs> यार मैं सच में बता रहा हूँ, अगर मेरे लेवल का कोई आता ना प्लेयर तो यार तुम लोगों को मेरा पता है। इतने ब्लैक विंग ठोकने से मेरे पास काय स्कोर 120 है। ये गिल्ड तो पाँच छः wow में नहीं आता हमारे अगेंस्ट, मतलब हमारे किंगडम में भी नहीं आता। एंड uh, यहाँ पे हम गाइस ये यार ये तुम पीछे से देखते रहो एंड मेरी बातें सुनते रहो, बस खुद देख लो यार, इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं इन्फेंट्री रेंज इसलिए सेंड कर रहा हूँ ताकि मैं प्रॉपर कॉम्प बना सकूँ, बट रैली तुरंत फिल हो रही थी यार। टी फाइव देखो, लोग लोग अगर जब अपने गिल्ड के लोग होते हैं ना, उनमें जुनून होता है फिल करने का। जो बाहर के फिलर्स आते हैं ना, सबको पता है दो रैली फिल करेंगे उसके बाद ऑफलाइन चले जाएंगे या फिर छोड़ के चले जाएंगे। उनमें ऐसा नहीं होता कि गिल्ड को जिताना है। तो यहाँ पे EMPEROR क्या करता है, रैली कर देता है कैंसिल, क्योंकि हमने चेंज किया था हीरोज़ एंड कॉम्प, एंड उसको लगा होगा कि यार अगर मैंने इसका काउंटर स्टार्ट किया तो इन्होंने अब, अब मुझे काउंटर कर लिया, तो अगर मैं रैली हिट करूँगा तो डेफिनेटली लूज़ करूँगा। उसके बाद वो आ जाता है बेस के ऊपर एंड बेस पे हमारे पास है full T five and comp है सिक्स फाइव नाइन से मिलता जुलता। एंड यहाँ पे देखो गाइस, बहुत ही पावरफुल अकाउंट था यार। एंड यहाँ पे जो सायान जो हमारा रैली लीड था वो बोला कि मैं इस रैली पे जैम्बल खेलूँगा, मतलब मैं जा रहा हूँ इन्फेंट्री फ्रंट में। एंड वही हुआ। एंड जो एनिमी ने यूज़ किया वो था कैवलरी फ्रंट, जो कि गैम्बल सक्सेसफुल हुआ। अगर कैव ऑन कैव होता तो मुश्किल था कि हमारा लीड जीता जीत पाता, क्योंकि जो EMPEROR था काफ़ी स्ट्रॉन्ग था। यहाँ पे देखो टी फाइव का कोई डिफरेंस नहीं है, बस डिफरेंस यहाँ पे आया है कि काउंटर किया हमने इन्फेंट्री फेलेंक्स जो होता है काउंटर होता है कैवलरी फेलेंक्स का। अगर आपको नहीं पता तो मेरी वंडर्स वाली वीडियो जाके देखो पहले। तो यहाँ पे दूसरी रैली सेट कर दी है एंड यहाँ पे अगर हम होल्ड कर लेते हैं तो बेस हो जाएगा लॉक। फिर मैं फिर से रिलीव आर्मी सेंड करता हूँ क्योंकि हमें चेंज करना है line up and last rally लेने के लिए तो रिस्क नहीं ले सकते थे उसी हीरोज एंड फेलेंक्स के साथ। तो यहाँ पे फिर से हमारा कॉम्प है चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं रिकॉल कर लेता हूँ एंड शायन की जो हमारा रैली था उसकी ट्रुप्स अंदर जा चुकी हैं एंड यहाँ पे मैं तुरंत रीइंफोर्स करता हूँ एंड एक प्लेयर मैंने बैठाया हुआ था कि सिर्फ विंग करने के लिए। देखो गाइस, अगर आप प्रॉपर प्लान कर रहे हो तो आपके पास दो प्लेयर्स होने चाहिए जो रिसोर्सेज का ध्यान रखिए, दो प्लेयर होने चाहिए जो विंग्स करें ट्रुप्स को सबकी। टाइम पे रैली लॉन्च होगी तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा एंड एनिमी का मराल भी डाउन होगा कि इनकी फुल रैली टाइम पे लॉन्च हो रही है फाइव मिनट के अंदर अंदर। एंड अगर आप स्विच कर रहे हो फोर्ट तो आपकी रैली एक मिनट में फुल हो जानी चाहिए विद विंग्स। कुछ प्लेयर होते हैं कि अपनी रूप से विंग्स नहीं करते, तो इसके लिए स्पेशल मैंने दो प्लेयर बिठा के रखे थे कि आपको सिर्फ एक ही काम करना है, सिर्फ विंग्स करनी है। जो भी ज्वाइन कर रहा है तुरंत उसके ट्रूप्स पहुंचा दो फोर्ट में, विंग्स करो बस विंग्स दबा के। तो ये चीज़ चल रही थी। यहाँ पे हम अब होल्ड कर रहे हैं फोर थ्री थ्री से, क्योंकि लास्ट बार हमने फोल्ड किया था सिक्स फाइव नाइन से। तो सिक्स फाइव नाइन का काउंटर उसको अब पहली रैली आने के बाद तो उसको पता चल गया होगा कि अब ये फोर्ट लॉक होने वाला था, जहाँ तो फिर वो आता काउंटर लेके सिक्स फाइव नाइन का, जहाँ फिर आता ब्लास्ट रैली। EMPEROR है भाई, कुछ भी अगर मार देता तो हम लूज़ हो जाते, इतना पावरफुल उसका काउंट था। वन पीस EMPEROR को हल्के में मतलब आर्मी एच पी डीबफ होता है जो उसके मेन हैंड में है। हाँ, प्लस वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग काउंट था हमारे लीड से जो फोर्ट पे होल्ड कर रहा था। एंड यहाँ पे रैली लॉन्च होने वाली है, कुछ ही टाइम बचा है। एंड यहाँ पे 96% सीजल थी, अभी भी एक दो प्लेयर अगर ज्वाइन कर जाते तो 100% हो जाती। एंड फुल टी फाइव के साथ, फुल सीजल के साथ गाइस, ये IG की पावर जो लोग हल्के में ले रहे हो लेना बंद कर दो, क्योंकि इंडियन गिल्ड है, बाहर के लीड आकर कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जहाँ मतलब गाइस एक बात और है, ये जो रेड करते हैं ना, ये इंडियंस प्लेयर ही है, चूतिए प्लेयर ही हैं जो रेड करते हैं दूसरे इंडियन गिल्ड के ख़िलाफ़। इतने चूतिए भरे हुए हैं इंडिया में। देश यार चूतियों से परेशान नहीं, और सॉरी चुनौतियों से परेशान नहीं, देश चूतियों से परेशान है। तो यहाँ पे हम होल्ड कर लेते हैं लास्ट रैली एंड इसके बाद हमारा फोर्ट हो जाता है लोग। यहाँ पे देखो भाई, उन्होंने ब्लैकिंग मारा, इतने फ्रस्ट्रेट हो चुके थे। यहाँ पे देखो क्या कॉम्प आया उसका, उसका भी फोर थ्री थ्री एंड हमारा भी फोर थ्री थ्री, उसका लाइकली फोर फोर टू से थोड़ा सा मिलता जुलता था। यहाँ पे हमारी रैली विन हुई क्योंकि जो रीटारगेट ट्रूप्स हुई हमारे पास रेंज कम थी, तो हमारा जो रीटारगेट था वो हमारे फेवर में काम हुआ। ये देखो जो हमारा लीड था काफ़ी मतलब स्ट्रॉन्ग था, बट EMPEROR से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था, क्योंकि EMPEROR तो EMPEROR ही होता है यार। तो यहाँ पे बैक टू बैक EMPEROR की दो रैली होल्ड करने के बाद क्या कॉन्फिडेंस आ जाता है वो आप समझो यार। यहाँ पे देखो एंड दूसरी तरफ पे ये रैली है लुनार पे ऊपर जो पैरेलल रैली चल रही थी, यहाँ पे हमने ब्लैक विंग मारा तो उसके बाद वही प्लेयर दोबारा उसके ऊपर अटैक करता है। तो यहाँ पे देखो भाई 1.8 मिलियन खुद को डैमेज मिलता है। तो गाइस मुझे ये चीज़ बताओ, क्या बैरन में 20% सिर्फ लूज़ होता है, तो अभी क्या इन्होंने वंडर्स पे भी कर दिया क्या? प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि वंडर्स पे भी इन्होंने ये चीज़ कर दी है या नहीं। एंड गाइस ये है हमारी लास्ट रैली, होल्ड किया हुआ है EMPEROR ने on the bright fort and उसने फोर्ट पे होल्ड किया हुआ था फोर थ्री थ्री से। एंड यहाँ पे हम जा रहे हैं nine nine two with black wing with full carpet भाई।
फाड़ दो बस, फाड़ दो EMPEROR की, बस ये चीज़ चल रही थी। Nine nine two full T five rally guys, emperor के खिलाफ जो ब्राइट फोर्ट पे बैठा है होल्ड करके फोर थ्री थ्री के साथ। भाई यहाँ पे मैं स्क्रीन पे रहता हूँ कि मुझे कारपेट करनी है रैली, एकदम उसको पता नहीं चलना चाहिए कि क्या रैली आ रही है। अब देखना दो सेकंड में रैली, चलो भाई चलो घर पे, यहाँ पर तुम्हारी कोई इज्जत नहीं है, निकलो यहाँ से, निकलो पहली फुर्सत में निकलो। यहाँ पे देखो भाई <laughs> वन पॉइंट नाइन का अगर ये सिक्स फाइव नाइन होता तो भाई इसकी फट जाती पूरी। ये तो बच गया कि ये फोर थ्री थ्री कॉम में था, इसलिए नाइन नाइन टू से इतना ज़्यादा डैमेज नहीं होता। अगर ये सिक्स फाइव नाइन में होता तो गाइस इसका ये मतलब ये अकाउंट सेल कर देता। इसके बाद इन्होंने रैली फिल करनी बंद कर दी, इनकी रैली कोई फिल नहीं हुई थी। शुरुआत इन्होंने की थी ब्लैक विंग मारने पे एंड हमने कर दी। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।